जम्मू कश्मीर के दोडा में आतंकी हमले में शहीद हुए कैप्टेन दिपक सिंग के लिए आज पुषपांजली समारोह का आयोजन किया गया सेना के अधिकारी और जवानों ने उन्हें शरधांजली दी स्वतंतरता दिवस के एक दिन पहले यानी 14 अगस्त को जम्मू में आतंकी मुत्वेड हुई सर्च अपरेशन के दोरान जंगल में चीपे चार आतंकियों ने जवानों पर फाइरिंग कर दि इसमें 48 अरास्ट्रिय राइफल के कैप्टेन दिपक सिंग घंभी रूप से घायल हो गए बाद में अस्पताल में उन्होंने दम तोड़ दिया